धर्मपुरी नगर के बीचों बीच बेट संस्थान की खाली जमीन में मूर्ति मिलना चर्चा का विषय बना हुआ है। इसकी खबर लगते ही देर रात बड़ी संख्या में हिंदू संगठन के लोग मौके पर पहुंचे और भगवान की मूर्ति होने का दावा किया। देखिए खास रिपोर्ट। आपको बता दें कि धर्मपुरी नगर के बीचों बीच स्थित बावड़ी चौराहे पर प्राचीन बावड़ी के पास खाली जमीन पर बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। तभी उन्हें जमीन से गढ़ी हुई एक मूर्ति दिखाई दी। इसकी सूचना उन्होंने नगर के हिंदू समाजजनों को दी, जिसके बाद नगरवासी सहित हिंदू संगठन के लोग बड़ी संख्या में मौके पर पहुंचे और आसपास थोड़ी सी खुदाई करके देखा तो उन्हें भगवान की मूर्ति दिखाई दी। इस दौरान सुरक्षा को लेकर टीआई संतोष यादव, तहसीलदार शिवानी श्रीवास्तव अपने दल बल के साथ मौके पर पहुंचे और पुलिस जवान की तैनाती की गई।
हिंदू समाज के लिए बड़ी खुशी की बात है और गर्व की बात है, जो कि श्रावण का महीना चालू होने वाला है और उस समय शिव पार्वती जी पधारे हैं। तो नगर में एक खुशी का माहौल है, एक उत्साह का माहौल है और आने वाले समय में हिंदू समाज ने ये तय किया है कि उस जगह पे मंदिर निर्माण किया जाएगा।
कल ये जानकारी मिली थी कि थाना चौराहे के पास में बैट संस्थान की जगह है, वहाँ पर बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। उसी दौरान स्टंप को गाड़ने के दौरान कोई पत्थर नीचे समझ में आया उनको, तो खुदाई की जो धार्मिक लोग हैं धर्मपुरी के उनके द्वारा, तो उसमें एक मूर्ति निकली है, जो स्थानीय लोगों का कहना है कि शिव पार्वती जी की मूर्ति है वो। उसकी सुरक्षा व्यवस्था के लिए रात से पुलिस बल लगा दिया गया है और तहसीलदार मैडम भी रात में आ गई थी। अब आगे चूँकि ये ट्रस्ट जो है वो कमिश्नर संभागीय कमिश्नर साहब के अंडर में है, तो वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देशन में ही आगे वैधानिक कार्रवाई होगी इसमें।
वहीं नगर के वरिष्ठ पंडित विश्वनाथ व्यास भी मौके पर पहुंचे, जिन्होंने मूर्ति को देखकर कहा कि ये मूर्ति भगवान शिव पार्वती की है। वहां मौजूद लोगों ने मूर्ति की साफ सफाई कर पुनः मूर्ति को उसी स्थान पर रख दिया और पूजा पाठ शुरू कर दी। इसी के साथ ही हिंदू संगठन के लोग उस स्थान पर मंदिर निर्माण की मांग कर रहे हैं। Bureau report, MP news, Dharampuri.